मंत्री संजीव बालियान से हमारे संवाददाता ने खास बातचीत की। इस दौरान संजीव बालियान ने आंध्र प्रदेश के सीएम चंद्रबाबू नायडू पर निशाना साधते हुए कहा, उन्हें जला हुआ कारतूस बताया। सुनिए क्या कुछ कहना था।
के कद्दावर नेता संजीव बालियान जी हमारे साथ मौजूद है। सर, चुनाव प्रचार खत्म हो चुका है। 2019 के चुनाव की अगर बात की जाए, uttar pradesh के समीकरण क्या लगते हैं आपको?
भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतेगी निश्चित रूप से। काफ़ी आगे हम रहेंगे, महागठबंधन ऊपर ऊपर हुआ है। कहीं ना कहीं जनता में महागठबंधन वोट ट्रांसफ़र नहीं करा पाए अपने। और देखिए, चुनाव के बाद इनमें आपस में झगड़ा भी होगा इस बात के लिए कि मुझे वोट नहीं दिलवाए, मुझे वोट नहीं दिलवाए। तो महागठबंधन बस बात ही रह जाएगी। भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से चुनाव जीत रही है। सब लोगों के मन में एक ही बात है कि नरेंद्र मोदी को दोबारा देश का प्रधानमंत्री बनना चाहिए।
गठबंधन की बात की जाए तो अखिलेश यादव और मायावती तमाम मंच से इस बात का दावा कर रहे हैं कि वो बहुत ज़्यादा सीटें जीत रहे हैं और बीजेपी को बड़ा नुकसान uttar pradesh में होगा।
मुझे नहीं लगता कि बड़ा नुकसान वो कर पाएंगे। शुरू में सबको डर लगता था, मुझे भी लगता था जब वोट बैंक के हिसाब से देखता था। लेकिन जब जन बीच में आए हैं, पश्चिम uttar pradesh जिसको सबसे बेहतर मानते हैं, मैं उसी की बात करूं तो ज़्यादातर सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत रही है। कहीं ना कहीं गठबंधन ऊपर रहेगा, नीचे से गायब हो गया। जो आपस में वोट बैंक था वो दूसरे को ट्रांसफर ये लोग नहीं करा पाए, क्योंकि जनता कोई भेड़ बकरी नहीं है कि किसी बाड़े में हाँक दिया जाए। जनता की बात समझ में आ चुकी है कि ये बातें ठीक नहीं है, धर्म और जाति की राजनीति विकास की बात होनी चाहिए।
अभी एक चरण का चुनाव और रह गया है, ऐसे में ठाकुर, प्रज्ञा ठाकुर का जो बयान है नाथूराम गोडसे को लेकर, वो इस चुनाव पर कितना फर्क डालेगा, क्या लगता है आपको?
देखिए, फ़र्क इसलिए नहीं लगा कि उनके बयान, उनका कोई पूरे देश में तो आजार नहीं है कि उनके बयान के पूरे देश में बात जाए या वो इतनी बड़ी नेता हों। हाँ, और दूसरी बात यह कि नरेंद्र मोदी जी स्वयं कोई बात कह चुके हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष कह चुके हैं, शीर्ष नेतृत्व के कहने के बाद स्पष्ट हो चुकी हैं सब बातें, और ये कहीं कोई मुद्दा नहीं है, वो बात अपनी कही जा चुकी है पार्टी के द्वारा।
चंद्रबाबू नायडू केजरीवाल से मिले हैं, अब आज राहुल गांधी से मिलना है, फिर मायावती से मिलना है, तो एक तैयारी की जा रही है विपक्ष की तरफ से, कितने कामयाब हो पाएंगे लोग?
ये छुटे हुए कारतूस हैं, इनमें कोई बारूद अब बचा नहीं है, ये ऐसे ही शोर करके रह जाएंगे, कहीं बारूद नहीं है इनके अंदर।
अच्छा, पश्चिमी uttar pradesh की अगर बात की जाए तो आपका क्या आकलन है, कितनी सीट बीजेपी जीत पाएगी?
मैं तो नहीं कह सकता सब जीत जाएंगे, पिछली बार हम सभी सीटें जीते थे, ऐसा तो नहीं हो सकता इस बार कि हम सब जीत जाएं, लेकिन मेजोरिटी सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी, ये मेरा विश्वास है।
धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। हमारे साथ संजीव बालियान जी थे, जिनका कहना है कि uttar pradesh में जो बीजेपी है उसका अच्छा प्रदर्शन इस चुनाव में रहेगा। कैमरामैन मनीष के साथ अमित चौधरी, Jantantra TV, दिल्ली।